अभी हाल ही में विश्व जनसंख्या स्थिति रिपोर्ट 2023 जारी की गई है और ये किसके द्वारा जारी की गई है? यूएनएफपीए के द्वारा। इसे आप लोग संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष कहते हैं। और इसमें बताया गया है कि 2023 में भारत की जनसंख्या चाइना से अधिक हो गई, यानी कि जो हमारा पड़ोसी चाइना है इसे हम लोगों ने जनसंख्या के मामले में पीछे छोड़ दिया है। इकोनॉमी अर्थव्यवस्था में भले हम लोग पीछे हों चाइना से, लेकिन जनसंख्या बढ़ाने में हम लोगों ने कोई कमी नहीं छोड़ी है। और जब से ये रिपोर्ट आई हुई है, आप लोगों के मन में तमाम सवाल आ रहे हैं कि क्या इस जनसंख्या का क्या होगा, फायदा होगा, नुकसान होगा। इस तरह के तमाम सवालों के जवाब आज की इस क्लास में हम लोग देखेंगे। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सिविल सर्विस हो या स्टेट PCS हो, वन डे एग्जाम हो, तब आपकी इस टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाने की संभावना पूरी बनी रहेगी। और एक बार आप लोग map को देख लीजिए, ये हमारी प्यारी पृथ्वी है, इसमें आप देखेंगे एशिया है, एशिया में ये हमारा प्यारा भारत है और ये चाइना देखने को मिलता है। हमारा लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, पांच राज्यों की सीमा हमारी लगती है चाइना से। किससे लगती है? चाइना से लगती है। और विश्व जनसंख्या स्थिति रिपोर्ट प्रतिवर्ष प्रकाशित की जाती है, यानी कि ये रिपोर्ट हर साल आती है। और जो आप देखेंगे कि विश्व जनसंख्या और जनसांख्यिकी में विकासात्मक प्रवृत्तियों को शामिल करती है और उनका विश्लेषण करती है और साथ ही साथ ही विशिष्ट क्षेत्रों, देशों और जनसंख्या समूहों और उनके समक्ष आने वाली विशिष्ट चुनौतियों पर प्रकाश भी डालती है। क्या करती है? प्रकाश भी डालती है। और इसके अगर हम लोग कुछ महत्वपूर्ण तथ्य देखें तो जुलाई 2023 तक, क्या कहा जा रहा है, जुलाई 2023 तक चीन की आबादी एक सौ बयालीस दशमलव सत्तावन करोड़ जनसंख्या होगी और भारत की कितनी हो गई? एक सौ बयालीस दशमलव छियासी करोड़ रुपए, एक सौ बयालीस दशमलव छियासी करोड़ तक पहुंचने का अनुमान है। यानी कि हम लोग चाइना से आगे निकल गए हैं। और भारत की आप देखेंगे अगर टोटल आबादी में से हम लोग देखें तो 25% ऐसी जनसंख्या है जिसकी उम्र 0 से 14 साल रखी गई है। कितना? 0 से 14 साल आयु वर्ग के कितने परसेंट लोग हैं? 25%। वहीं 18% ऐसे लोग हैं जिनकी आयु 10 से 19 साल है और 26% ऐसे लोग हैं जिनकी आयु 10 से 24 साल है और 68% जिसका सबसे ज्यादा महत्व है और इसी का लाभ हम लोग उठा सकते हैं, हमारी सरकार उठा सकती है, और जिसकी जनसंख्या है 15 से 64 वर्ष आयु की। और जो 7% आप देखेंगे, 7% है 65 वर्ष से ऊपर की आयु, जो आप देखते हैं कि एक तरह से बुढ़ापा कह लीजिए आप लोग। और आप सभी जानते हैं, एक उदाहरण आपको देता हूं, और इसे मुझे लगता है इससे आप लोग बहुत बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। आपने देखा होगा कि आपके आसपास पड़ोस में या अपने परिवार में ही देख लीजिए, चार बच्चे हैं आपके परिवार में, आपके माता पिता के चार बच्चे हैं। अब सोचिए अगर चारों बच्चों को अच्छी शिक्षा मिली होगी, स्वास्थ्य व्यवस्था मिली होगी और वो पढ़ लिख कर चार क्षेत्रों में जाते हैं, अलग अलग क्षेत्रों में जाते हैं और बहुत ही वीआईपी नौकरी करते हैं या अपना कामकाज करते हैं, तो आप देखेंगे उस परिवार की स्थिति भी सुधरी रहेगी और आप देखेंगे वो आगे के लिए, बुढ़ापे के लिए अपना कुछ काम धाम कर लेंगे, यानी कि सेविंग भी कर लेंगे। और आप देखेंगे कि देश की अर्थव्यवस्था, देश की विकास में अपना योगदान भी देंगे। दूसरी तरफ आप लोग देख लीजिए, कोई ऐसा गरीब परिवार है जिनके बच्चे नहीं पढ़े लिखे हैं और उनके चार बच्चे हैं। अब आप देखिए वो चारों बच्चे क्या हो सकता है 200, 400, 500 रुपए की दिहाड़ी मजदूरी पर काम कर रहे होंगे। अब आप देखिए कि उनका जैसे तैसे रोजमर्रा की जिंदगी चल पाती होगी, गुजारा बसा बसारा हो पाता होगा। अब वो कहाँ सेविंग कर पाएंगे, कहाँ अपने बच्चों को पढ़ा पाएंगे, कहाँ परिवार की आर्थिक स्थिति स्थिति सुधार पाएंगे और कहाँ देश की विकास में अपना योगदान दे पाएंगे। एक समय के बाद आप देखते हैं कि वो बुढ़ापा भी होगा उनका, उन्हें स्वास्थ्य व्यवस्था की जरूरत पड़ेगी और वो आप देखिए देश पर बोझ बनने की स्थिति में पहुंच जाएंगे। तो अब हमारी सरकार चाहे तो आप देखिए शिक्षा, स्वास्थ्य व्यवस्था बच्चों को उपलब्ध कराए, वही आगे चलकर मानव पूंजी बनता है। अपने एशियाई पड़ोसी देशों की तुलना में भारत में 29 लाख अधिक लोग होंगे और संयुक्त राज्य अमेरिका तीसरा सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है और जिसकी जनसंख्या आप देखें 340 मिलियन है। तो भारत पहले और चाइना दूसरे और तीसरे पर है आपका अमेरिका। धीमी जनसंख्या वृद्धि, तो अनुमानित वैश्विक आबादी के एक तिहाई से अधिक होने के बावजूद भारत और चीन दोनों में जनसंख्या वृद्धि धीमी रही है। कैसी है? धीमी रही है, लेकिन बढ़ोतरी जरूर रही है। आप देखिए प्रजनन दर की बात करें तो भारत की भारत की कुल प्रजनन दर दो आंकी गई है और जो विश्व औसत दो दशमलव तीन से कम है। और विकसित क्षेत्रों में आप देखिए प्रजनन दर एक दशमलव पांच, कम विकसित क्षेत्रों में आप देखिए दो दशमलव चार और कम विकसित देशों में तीन दशमलव नौ होने का अनुमान है। और वहीं वहीं अगर हम लोग जीवन प्रत्याशा की बात करें तो एक भारतीय पुरुष की औसत जीवन प्रत्याशा इकहत्तर वर्ष है और महिलाओं की चौदह चौहत्तर साल रखी गई है। यानी कि आप देखिए पुरुष कम जीते हैं, महिलाएं ज्यादा जीती हैं, ठीक है। और औसत निकालने की बात हो रही है। वैश्विक स्तर पर औसत औसत पुरुषों की जीवन प्रत्याशा इकहत्तर साल और महिलाओं के लिए छिहत्तर साल रखी गई है होने का अनुमान है। और विकसित क्षेत्रों हेतु पुरुषों के लिए औसत जीवन प्रत्याशा सतहत्तर साल, महिलाओं के लिए तिरासी वर्ष अनुमानित की गई है, जो कि सबसे अधिक है। अब आप देखिए विकसित क्षेत्रों में स्वास्थ्य व्यवस्था भी अच्छी होगी, लोग अपने आप देखते हैं कि शरीर पर भी ध्यान दे पाते होंगे, स्वस्थ भी रहते होंगे। कम विकसित क्षेत्रों के लिए पुरुषों की आप देखें सत्तर साल रखी, महिलाओं के लिए चौहत्तर रखी गई है, जबकि कम विकसित देशों में यह पुरुषों के लिए तिरसठ साल, महिलाओं के लिए अड़सठ साल रखी गई है। अब देखिए जितने गरीब देश होंगे वो आप देखते हैं कि उनके लोग कम जीते हैं, स्वाभाविक सी बात है कि स्वास्थ्य का अभाव रहेगा और तमाम कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। लैंगिक आधार की बात करें तो विगत बारह महीनों में अठारह परसेंट महिलाओं द्वारा अंतरंग साथी द्वारा हिंसा की सूचना दी गई है, जबकि छियासठ परसेंट महिलाओं ने भारत में यौन और प्रजनन स्वास्थ्य तथा प्रजनन अधिकारों का स्वयं निर्णय लिया था। अस्सी परसेंट से अधिक महिलाओं के पास अपने स्वयं की स्वास्थ्य सेवा के बारे में निर्णय लेने में कुछ सह, कुछ सहयोग था। और जनसंख्या वृद्धि संकरण की बात करें तो दो हज़ार पचास तक वैश्विक जनसंख्या में अनुमानित वृद्धि का आधे से अधिक आठ देशों कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य, मिस्र, इथोपिया और भारत, नाइजीरिया, पाकिस्तान, फिलीपींस और संयुक्त राज्य संयुक्त गणराज्य तंजानिया में संकेंद्रण होगा। अनुसंधान देखें तो भारत के पास पच्चीस वर्ष से कम आयु की लगभग आधी आबादी के साथ जनसांख्यिकीय लाभांश से लाभान्वित होने का एक सम, समयबद्ध अवसर है। इस अवसर का फायदा मिलता है या नहीं मिलता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। अगर इसका फायदा नहीं उठा पाए तो नुकसान तो पक्का उठाना हमें पड़ेगा। हालांकि मुख्य लक्ष्य महिलाओं को अधिक अधिकार देना है ताकि वे परिवार नियोजन में अपनी भूमिका सुनिश्चित कर सकें। और जिस महिला आप देखिए जो महिलाएं पढ़ी होगी वो आप देखते हैं कम ही बच्चे पैदा करती हैं, और जो पढ़े लिखे परिवार होंगे, अब अपवाद में छोड़ दीजिए आप लोग, लेकिन परिवार पढ़े लिखे परिवारों में एक दो ही बच्चे आप लोगों को देखने को मिलते हैं। स्थायी भविष्य का निर्धारण करने में सबसे महत्वपूर्ण कारकों में से एक लैंगिक समानता है, जो महिला सशक्तिकरण लड़कियों और महिलाओं हेतु अधिक शारीरिक स्वायत्तता सुनिश्चित करेगी। जबरदस्ती कानून लाने की बात होती रहती है जनसंख्या को रोकने की। देखिए इससे पहले कई देश ये काम कर चुके हैं लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली है, तो ये आप लोगों को याद रखना चाहिए। उच्च जनसंख्या के बावजूद संपन्न और समावेशी समुदायों का निर्माण किया जा सकता है यदि राष्ट्र मौलिक रूप से परिवर्तन करने के इच्छुक है, जो इस बात पर निर्भर करेगा कि वे जनसंख्या परिवर्तन को लेकर किस प्रकार को दृ-, को दृष्टिकोण रखते हैं और तैयारी करते हैं। उच्च प्रजनन क्षमता वाले देशों को शिक्षा और परिवार नियोजन के माध्यम से सशक्तिकरण और आर्थिक विकास एवं मानव पूंजी विकास के रूप में भारी लाभांश प्राप्त करने हेतु जाना जाता है। और सभी सरकारों को मानव अधिकारों को बनाए रखना चाहिए, पेंशन और स्वास्थ्य देखभाल प्रणालियों को मजबूत करना चाहिए, सक्रिय एवं स्वस्थ उम्र को बढ़ावा देना चाहिए, प्रवासियों के अधिकारों की रक्षा करनी चाहिए और साथ ही जलवायु परिवर्तन के हानिकारक प्रभावों को कम करना चाहिए। और भारत हेतु अवसर और चुनौतियां क्या हैं, भारत के सामने अवसर क्या हैं और चुनौतियां क्या हैं, तो सबसे पहले अवसर देख लीजिए आप लोग। जनसांख्यिकीय लाभांश, भारत की जनसंख्या एक बड़े कार्यबल के संदर्भ में महत्वपूर्ण लाभ प्रदान करती है जो आर्थिक विकास को चलाने में मदद कर सकती है। और भारत की अड़सठ परसेंट आबादी पंद्रह से चौंसठ वर्ष आयु वर्ग की है, यानी कि जो युवा है, जो कामकाजी है, काम करने में सक्षम आबादी में महत्वपूर्ण योगदान करती है। और यह निश्चित रूप से एक जनसांख्यिकीय लाभांश है, जब दुनिया के बहुत सारे उन्नत देश अपनी जनसंख्या के वृद्ध होने की चुनौती का सामना कर रहे हैं, क्योंकि इसकी वजह से कार्यशील लोगों की संख्या कम हो जाती है। और आप देखें व्यवसायों और नवाचारों, नवाचार को आकर्षित करने में मदद। बड़ी आबादी के साथ भारत एक विशाल और विकसित हो, होते उपभोक्ता बाजार का प्रतिनिधित्व करता है और जिसमें निवेश को आकर्षित करने और घरेलू उत्पादन में वृद्धि करने की क्षमता है। और विनिर्माण कार्य के लिए चीन की तुलना में अब भारत पश्चिमी देशों से बड़े व्यवसायों को आकर्षित करने के लिए अपने जनसांख्यिकीय लाभांश का लाभ उठा सकता है और विशाल और विविधतापूर्ण आबादी नवाचार का स्रोत व केंद्र दोनों हो सकती हैं, क्योंकि यह विभिन्न दृष्टिकोणों और विचारों को एकजुट करती हैं। और सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यता, तो बढ़ती जनसंख्या के साथ भारत को संभवतः वैश्विक मंच पर अधिक शक्ति और प्रभाव का दावा करने में मदद मिल सकती है और भारत संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्य होने का दावा कर सकता है। जो स्थायी पांच सदस्य हैं आप देखिए उनके पास विशेष शक्तियां मिली हुई हैं, किसमें? संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में। और आप देखिए कि उनके पास ऐसी शक्ति है कि अगर कोई प्रस्ताव लाया जा रहा है तो आप देखेंगे कि अगर पांचों सदस्य उसमें, अगर आप देखिए कि क्या रहते हैं, पांचों सदस्य अगर आप देखिए कि उसमें क्या रहेंगे, सहमत रहेंगे, तभी वो प्रस्ताव पास होता है। अगर उनमें से एक भी अगर उसके विपक्ष में रहता है तो वो प्रस्ताव रिजेक्ट हो जाता है, रद्द हो जाता है। United Nation United Nations Security Council की बात हो रही है, यूएनएससी की बात हो रही है, और ये संयुक्त राष्ट्र की छह प्रमुख अंगों में से एक है। और संयुक्त राष्ट्र की बात करें तो यूनाइटेड नेशंस की बात हो रही है, चौबीस अक्टूबर 1945 में स्थापना हुई थी, न्यूयॉर्क यूएसए में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की स्थापना भी 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। इसमें टोटल 15 सदस्य देखने को मिलते हैं, जिनमें पांच स्थायी हैं और दस, दस अस्थायी हैं। पंद्रह, पांच में आप देखेंगे चीन आपका स्थायी सदस्य है, फ्रांस है, रूस है और यूनाइटेड किंगडम है, संयुक्त राज्य अमेरिका देखने को मिलता है। ग्लोबल साउथ का नेतृत्व करता सबसे अधिक आबादी वाले देश का दर्जा भारत को ग्लोबल साउथ में नेतृत्व का दावा करने में भी मदद करेगा, जिससे वह वर्ष 2022 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के बाद से प्रयासरत है। अब आप देखिए जी ट्वेंटी की यहाँ बात हुई है, जी ट्वेंटी के बारे में बता देता हूँ, ग्रुप ऑफ ट्वेंटी के बारे में बात कर रहा हूँ। और इसमें आप देखेंगे इसकी स्थापना की अगर हम लोग बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 26 सितंबर 1999 में। और इसके उद्देश्य क्या है तो आप देखेंगे कि इसका उद्देश्य है वैश्विक अर्थव्यवस्था में प्रमुख मुद्दों पर चर्चा करने के लिए व्यवस्थित रूप से महत्वपूर्ण औद्योगिक और विकासशील अर्थव्यवस्थाओं को एक साथ लाना है। 20 सदस्यों में आप देखें अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, फ्रांस, जर्मनी, भारत, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, दक्षिण कोरिया, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, टर्की, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका और यूरोपीय संघ आप लोगों को देखने को मिलेगा। जी ट्वेंटी के सदस्यों की बात हो रही है।
अब आप देखिए कमियां देख लीजिए, बेरोजगारी और सामाजिक समस्याएं देखने को मिलेंगी, यानी कि ये बुराइयां कह लीजिए जनसंख्या बढ़ने की। उदाहरण के लिए सिविल सेवा क्षेत्र में मात्र 700 पदों के लिए लगभग 6.5 लाख उम्मीदवार प्रतिस्पर्धा करते हैं, जबकि Railway में कुछ सौ निम्न श्रेणी की नौकरियों के लिए हजारों युवा प्रतिस्पर्धा करते हैं, यानी कि वही हाल है, एक अनार सौ बीमार। उच्च बेरोजगारी के रूप में भारत की युवा आबादी एक बड़ी समस्या का सामना कर रही है, जो आवश्यक रोजगार के अवसर की कमी के कारण और भी बदतर हो गई है। और बेरोजगारी न केवल आर्थिक, आर्थिक तनाव की ओर ले जाती है, बल्कि सामाजिक समस्याओं में भी वृद्धि करती है, और खासकर तब जब कामकाजी उम्र की आबादी का एक बड़ा हिस्सा उपयुक्त रोजगार पाने में असमर्थ होता है। गरीबी श्रम बल की भागीदारी, भारत की विशाल जनसंख्या विशेष रूप से महिलाओं के की श्रम बल भागीदारी में कमी है और 2021 में भारत की महिला श्रम बल भागीदारी दर 19% थी, जो विश्व औसत 25.1% से कम है और लंबे समय से इसमें गिरावट देखी जा रही है। भारत के प्रधानमंत्री का लक्ष्य 2047 तक 50% महिला कार्यबल सुनिश्चित करना है और हमारे प्रधानमंत्री साहब कहते रहते हैं ना। गरीबी भी, भारत की आबादी में गरीबी में रहने वाले लोगों की एक महत्वपूर्ण संख्या शामिल है और जो असमानता, अपराध और सामाजिक अशांति जैसे मुद्दों को बढ़ावा बढ़ा सकती है। इसके U N F A F P A के बारे में याद रखिएगा, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष के बारे में। यह संयुक्त राष्ट्र महासभा का एक सहायक अंग है और इसकी यौन तथा प्रजनन स्वास्थ्य एजेंसी के रूप में काम करता है। यूएनएफपीए का जनादेश संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद द्वारा स्थापित किया गया है और इसे वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में ट्रस्ट फंड के रूप में स्थापित किया गया था और इसका परिचालन वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में शुरू हुआ था और इसे वर्ष उन्नीस सौ सतासी में आधिकारिक तौर पर संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष नाम दिया गया था, लेकिन इसका संक्षिप्त नाम यूएनएफपीए जनसंख्या गतिविधियों के लिए संयुक्त राष्ट्र कोष को भी बरकरार रखा गया है। और उद्देश्य की बात करें तो यूएनएफपीए स्वास्थ्य, शिक्षा, लैंगिक समानता पर सतत विकास लक्ष्यों से निपटने के लिए सीधे काम करता है। जो आपके 17 एसडीजी इंडेक्स है ना, उन्हें भी याद रख लीजिएगा। वो प्रीलिम्स में आपके मुख्य परीक्षा में निबंध लिख रहे होंगे, हर जगह आपको मदद पहुंचाते हैं। निधि की बात करें तो यूएनएफपीए को संयुक्त राष्ट्र के बजट का समर्थन प्राप्त नहीं है और इसके बजाय यह पूरी तरह से दाता सरकारों, अंतर सरकारी संगठनों, निजी क्षेत्र और फाउंडेशन और व्यक्तियों के स्वैच्छिक योगदान द्वारा एक तरह से समर्पित है, समर्थित है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि विश्व जनसंख्या स्थिति रिपोर्ट के बारे में एक सामान्य जानकारी हो गई और संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष के बारे में भी आप लोगों ने जान लिया है। अगर इस टॉपिक से आपकी परीक्षा में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो आप लोग इनका आंसर दे पाएंगे आप लोग, ठीक है। और कोई आप लोगों के लिए अगर कोई सवाल हो, सुझाव हो मेरे लिए, तो आप लोग नीचे बता सकते हैं।